चेश श्रीकृष्णा, स्टार प्लस की यूट्यूब पेच पर आने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अपने फेवरेट शो देखने के लिए स्टार प्लस की यूट्यूब पेच को सब्सक्राइब करें और वो बेल आइकन को हिट करना मत भूलिए तो कि देखने हैं, हो देखने हैं, हो देखने हैं कर दो झाल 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 तो आप बताओ पाकी, कौन बेस्ट है? बताओ पाकी, बोलो ना बोलो पाकी, बोलो तुम जीती मेहारी, तुम बेस्टो काव्या, तुम ही सिखाओ मेरी सुईटी को पाकी, ये डांसमांस तो तु ही जाने, पर मा तो वही बेस्ट है, अरे जीत तो कोई भी सकता है, पर अपनी बेटी के लिए जीत के भी हार माने न, वो एक मा ही कर सकते हैं देखा पाकी, कैसे हार के भी महान बन गई, अगर मैं उसकी जगा होती न, तो मैं चिलाती, जगडा करती, कहती कि मेरी बेटी से दूर रहो, और मेरी बेटी को डांस सिर्फ मैं सिखाऊंगी, मगर अनुपो मा न ऐसा नहीं किया, क्योंकि वो जानती है न, कि वो डांस अकाडमी के साथ बिजी होने वाली है, फिर उसके पास तुम्हें डांस सिखाने का टाइम ही नहीं होगा, इसी पापा ने भी जाते वग तुम्हें कैसा लुग दिया था, जैसे कि सारी करती सिर्फ तुम्हारी है, बट यू डोंट वरी स्वीधार, पेस्टी है न, तुम्हारे साथ, made out मंमी कावयाने न पहले मुझे मैनोपोलेट किया और अब वो पाकी को कर रही है, और पाकी एजली मैनोपोलेट भी होरी है, मंमी आए नो की, स्वीटी टीनेजर है लेकिन इतनी इएटीनेजर क्यो है वो? समर पर सीरिसली, ममी स्वीटी कावय के वज़े से डिप्रेशन में गई थी, अब सड़नली फिर से कावय स्वीटी की बैस्ती बन गई? यह उमर है, इस उमर में छोटी से छोटी बात दिल को चूँ जाती, और इन छोटी छोटी बात तो सही दिल में खटास पैदा हो जाती है, ममी यही खटास कावय आपके और पाकी के बीच में डालने की कोशिश कर रहे हैं, огามी प्रीजोंड लेठ lado eater अबकुछ व्याप्र्ट अर वेड़ सभीर स्वीटे का अर चाहिए पार प्लीज निया क मडडने दीजिये हुजी अनकर स्वीटे की पिकर नहीं है मुझे पिकर रेतो स्वीटे की कुछ बहु Ger अपर को जाया कितने दागे बाद हो, कितनी गार ठेलगा हो, पेले तो सू, फिर किन जल, कितने दागा बांती हो, तो दूसरा कम जोर पड़ी जाता है, काना जी, कोई और पर एक सले लीचे ने, मेरे बच्चों को नाराज मत कीचे, बच्चे नाराज होते हैं ने तो, नो दिल तूट जाता है, कितना अच्छा डांस करती हो, पाकी से तुम अपना रिष्टा सुधारने की कोशिश कर रही हो, अच्छी बात है, पर इसे अनुपमा और पाकी की रिष्टे में कोई टॉबर्म नहीं होनाजी, प्लीज टेक केर, पाकी और तुम्हारी दोस्ती हो जाएगी, तुम मुझसे जादा खुशी किसी को ने मिलेगी, पर जाला समाल के, पहले वारी गल्तियां दुबारा रिपीट ना हो, ना तुम से और ना मुझस से, ओके? क्या हुआ? क्या हुआ? कुछ नहीं? हुट टैम! वी से कैफे के बारे में तो पूछना ही भूल गई नेवर माइंड, थैंक गॉड भी नाराज नहीं है पर पाकी अनुपमा से नाराज होगी and I'll make sure of that पाकी को अनुपमा से मैं दूर करके ही रूंगी मैं बना तो छूटी नो थैंक्स यह देख मुझे क्या मिला यह देख मुझे क्या मिला इतने दिन से ढूंड रहते हैं हम लोग तेरी फेवरिट के लिए ले फेवरिट थी आप नहीं एक बार लगा के देख सायद फिर से फेवरिट हो जाए सुरी सुरी मेकल तुझे डांस नहीं सिखा पाए पर यह देख तेरे लिए बना है वो थोड़ा बाट समय मिलता था आते जाते वग समय मिलता था घर में जोपी समय मिलता था उसमें मा को बचाने की आदत होती है ने चाहे वो समय हो या पैसे मा बचाना चानती है प्ले ले सुरी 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 पाकी ने कल बहुत बत्तमेजी की है नहीं करनी चाहे थी पता नहीं कहां से उसने इसब सी तुम्हें अपने मेड के बच्चों की जिंता है लेकिन अपने बच्चों की नहीं नहीं आई आई नहीं यह तुम्हारे लिए काफी आख़र सिचुश्शन ना तुम काविया को हर्ट करना चाहती हूं ना मैं अगर यह कैफे मेरी आखरी उमीद नहीं होता तो मैं कभी तुम्हें इतनी मुश्किल सिचुशन नहीं लाता और इस आखरी उमीद को पूरा करने के लिए मुझे तुम्हारे साथ की जरुट है अगरू सप्राइज मैं भी कैफे चल रही हूं वी और वी तुम्हारे साथ मैं हूं तो मैं और किसी के साथ की जरुट नहीं है विसे सूरिया मैं यहां उपर तुम्हारे हिस्से में आ कई स्वीटी के वचे से सोखी है नूपमा बाउंडरी सो तुम रोज ही क्रॉस करती हो हर चीज के लिए सूरी सूरी बोलती रहोगी तो ठक जाओगी और सुनो पाकी की जिंता मत करना हां उसके साथ उसकी बैस्टी है तेंक यू ऐसा लग रहा है जिसे पुराने दिन लॉटाए है ना जब पाकी मुझे बैस समझती थी और तुम्हें लोजर बैस्टी पिर इस्कूल के फंट्रेव में ना ममी की जगह आपको इस्टॉल लगा दो बैबी एक रिक्वस्ट करो बैबी? भी तुमने मुझे बैबी कहा? आज ता तुम मुझे जान भी मांग लो आज ता तुम मुझे जान भी मांग लो जान नहीं चाहिए टू? बस तुम राखी दवे मत पनना बिना बजय ताने मत देना प्लीज और आज कर खाने में कोई तमाशामत खड़ा करना ओकी बैबी दोन दुरी जीजेजी एक करलर कॉंपटिशन में जीतूंगा वो अनराज के दोस्ते कैफे बेचा तो थोड़ा सामान वहाते अधे दामों में लिया थोड़ा गरका और वो समर के दोस्तों भी बता के रखा था तो इधर दोस्ता कर पर दिया देख किना मत लग रहा है कि अधे। ब्सक्राइक है बगर अच्छा है थेंक यू क्या देखरी? यह यह तेरा देंज स्कुल है? मेरी बेती का, मेरी अलुम का देंज स्कुल थैंक्यू हाँ? यह तो क्या कर रहे है? थैंक्यू किसलिए? उढ़ना सीखने के लिए तुछे याद है? तुछे याद है तू अपने जनम दिन पे भी खोदी खाना बनाती थी तारे जाम दिन्नी पार्टी और बद्दू काम तुई करे छे अब क्या है न मा? इनको मेरी हाद का खाना पसंद है हो? अब तुन्हे खाना बनाने इतना अच्छा सिखाए तो और क्या करती है? हाँ बेटा, मेने तो तुछे सिर्फ खाना बनाना चूप रहे के सबसे कर घ्रेस्ती चलाना और सर जुका के चलना सिखाए पर उड़ना तो तुने खुझ सिखा है ने? पर मैं क्या करती बेटा? हमारी जमने में तो किसे ने हमें ये बताया ही नहीं था कि बेटी भी आसमान को छूँ सकती है हमें तो बस यही जिखाया गया था कि पेटी की जगा घर में ही है और जिसे घर में रहना है वो पंक लगा के क्या करेगी? है ने? हमें तो बस यहीं पता था नहीं किताब, दूता गिलास, गरम रोटी, नई चपले, नए अबस्ता और नए गिस्मत इन सब पर सिर्फ बेटों का होक होता है बेटी को तो सारी पुराने चीजे मिलती थी किताब भी और किस्मत भी किताब जो अपने भाई के थी और किस्मत अपने मागे पर आनू, तुने आज अपनी नई किसमत लिख डाली माप कर दे ना मैंने तुझे सब गलत बाते सिखाई था नहीं मा, तुने तु मापन के बस वही सिखाया जो तुने बेटी बन के सीखा था आनू, अज मुझे तेरे उपर बहुत गर्व हो रहा है बहुत और मुझे भी तुझ में बहुत गर्व है मा क्यों? अरे, तुने अपना बिजनेस सुरू कर दिया है तो मैं भी सबसे कह सकती हूंने कि मेरी मा भी बिजनेस वुमन है देखना बीटी, तेरा ये एक कदम तेरी पीडियों को दस कदम आगे लेके जाएगा क्योंकि तुने तो बर्षू से चली आरी रीती बदल डाली है अज तुने ये साबित कर दिया कि बीटी अपनी किसमत खुद लिख सकती है और आसमान को छूबी सकती है और देखना तुने तो आसमान छू लिया जटी माँ अभी तो बाएसमान की तरप देखा है आसमान चूना तो बाकी है और मुझे पूरा बरोसा है मेरी बेटी एक दिन आसमान को छू भी लेगी जूरूंगी माँ पधा है क्यो क्यों कि आसमान को छुने के लिए एक लंबी सीड़ी चाहिए होती है पर सीड़ी चितनी लंबी होती है उसके गिरने का उतना ही डर होता है इसलिए सीड़ी को समालने के लिए एक परिवार चाहिए होता है और मेरे पास तो बाह है, बापुजी है, बच्चे है, तू है, भावेस है इसलिए तो मैं सपने देख भी पा रही हो और चड़ भी पा रही हो कानाची तुझे ऐसी ही खुष रखे होमेशा और तेरे सारी सपने पूरे करे लिला, इतनी कुर्शिया काफे होगी मुझे तो लग रहा है काम पड़ेगी वी, ये सब काफे का फॉनिचर है हाँ मुझे लगा ये वो बोरिंग डांस अकाड़ेमी का फॉनिचर होगा काफ्या वी, तुम मेरा ओनेस्ट ओपेनियन चाहते हो ना तुमने कभी भी किसी काफे में हैसा कबार ताइप फॉनिचर देखा है क्या? शाम तक का वग्दो काफया तुम्हे इस कबार में भी आठ मिज़र आएगा Samar, यह कोई स्कूल का DIY प्रोजेक्ट नहीं है जहां पर जो भी अवेलेबल मिले उससे कुछ ना कुछ अर्टिस्टिक बना लोगे मासी, जिस्ट वेट और वाच ना? वी, I just think you're wasting your time. I think we should just do some... पैसा नहीं है, टाइम नहीं है, सोसेज नहीं है So creativity is the only option तुमने देखा नहीं, Samar Nandini ने अनुपमा की अकाइडमी कितनी अच्छी बना दी तो थोड़ा टाइम दो I'm sure वो हमारा कैफे भी बहुत सुंदर बनाएंगे कर दो हमारा कैफे भी बनाएंगे